Hello friends, welcome back to Anjali Nursing classes. आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि जो SGPGIMS Lucknow का एग्ज़ाम निकला है nursing officer Grade 2nd के लिए, अभी जस्ट जिसके एप्लीकेशन फॉर्म आउट हुए हैं, फिफ्थ जनवरी से स्टार्ट हुए हैं, ट्वेंटी फिफ्थ तक आप उसको फिल कर सकते हो। तो उसकी आप प्रिपरेशन अभी से पहले कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, कौन सी बुक आपको प्रेफर करनी है, क्या Syllabus आपको फॉलो करना है और मतलब किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आप सबने मतलब कि मेरी डिटेल वीडियो भी देखी होगी जिस मैंने कल परसों में ही अपलोड किया था अपने चैनल पे, जिसमें मैंने बताया था आपको कि क्या-क्या उन्होंने आपको मतलब कि चीज़ें फॉर्म में Syllabus, उनकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, सब कुछ मैंने आपको डिटेल में बताया था, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा है टिल तो आप उसको देख सकते हो। तो 905 वैकेंसी आउट हुई है, तो अभी एग्ज़ाम डेट नहीं उन्होंने आपको मतलब बताया है, लेकिन वो एग्ज़ाम डेट कभी भी आ सकती है। तो इसलिए हम ये नहीं सोच के बैठ सकते कि एग्ज़ाम डेट जब आएगी तभी हम प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे, क्योंकि कंपटीशन आजकल इतना बढ़ गया है कि आपको आज की डेट से ही इवन कुछ स्टूडेंट तो ऐसे हैं कि कोई एग्ज़ाम नहीं भी है तभी भी अपनी प्रिपरेशन मोड ऑन रख रहे हैं, क्योंकि किसी को भी नहीं पता कि जो वैकेंसी है वो कब आउट हो जाए। तो अब वैकेंसी हमारे पास आ, आ गई है, हमें जस्ट अब प्रिपरेशन मोड अपना ऑन करना है। प्रिपरेशन मोड जब ऑन करते हैं तो हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि हम कौन से एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि जो नर्सिंग Grade 2nd है उसके लिए जो एग्जाम होते हैं उनका जो Syllabus आता है वो, वो मतलब कि जिस भी साइट से वो अपलोड हुए हैं या जिस भी इंस्टीट्यूट या फिर स्टेट ने या गवर्नमेंट ने उनको प्रोवाइड किया तो वो आपको Syllabus प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो हमें सबसे पहले उसका Syllabus देखना चाहिए। तो हमारे पास Syllabus हमारे सामने है SGPGIMS का। उन्होंने मतलब कि हंड्रेड क्वेश्चन, हंड्रेड परसेंट मतलब हंड्रेड क्वेश्चंस वो देने वाले हैं आपको, जिसमें से सिक्सटी परसेंट मतलब हंड्रेड अगर टोटल क्वेश्चन है तो उसका सिक्सटी परसेंट सिक्सटी हुआ, ठीक है। सिक्सटी क्वेश्चन नर्सिंग के आने वाले हैं and forty question non nursing के आने वाले हैं, ठीक है। सो यूजुअली क्या होता है, हम नॉर्सेट के लिए हमेशा तैयारी करते हैं, हमारा फुल मतलब जो कंप्लीट ईयर है वो नॉर्सेट के लिए प्रिपरेशन में जाता है। उसमें क्या होता है, नेग्लेक्ट पार्ट होता है नॉन नर्सिंग के लिए, क्योंकि ट्वेंटी क्वेश्चन आने होते हैं नॉन नर्सिंग के लिए और वन एट्टी आने होते हैं नर्सिंग के लिए। इसलिए हम उसकी प्रिपरेशन अगर थोड़े टाइम के लिए भी करें, वन वीक के लिए या फिफ्टीन डेज के लिए, टेन डेज के लिए, तो वो भी इनफ होता है, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है, आपके पास सिर्फ हंड्रेड ही क्वेश्चन है, ठीक है, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स है इसमें क्या है, हंड्रेड क्वेश्चन आने हैं, वन थर्ड जिसमें से नेगेटिव मार्किंग होगी, मतलब जीरो पॉइंट थ्री मार्क्स आपका काट लिया जाएगा अगर आपने गलत आंसर चूज किया है। वन ट्वेंटी मिनट्स वो देंगे, मतलब दो घंटे का पेपर होगा सिर्फ आपका, जिसमें और ट्वेंटी परसेंट फीमेल रिजर्वेशन दी हुई है, मतलब जितनी भी सीट्स हैं नाइन जीरो फाइव में से ट्वेंटी परसेंट तो फीमेल को लिया ही जाएगा, बाकी जो एट्टी परसेंट रहेगी उसमें जो जितना स्कोर करेगा अकॉर्डिंग टू मेरिट लिस्ट उसके अकॉर्डिंग उसको सेलेक्ट कर लिया जाएगा। एटी ट्वेंटी रेशियो इसमें नहीं फॉलो हो रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है, जो कि आजकल नॉर्सेट जिपमेर आप मतलब जिपमेर नहीं, निमहांस में मतलब कई, काफ़ी सारे आप देख पा रहे हो, उनमें ये अप्लाई एप्लीकेबल हो रहा है, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। मैं उसको प्रमोट नहीं करती बिल्कुल भी, ठीक है? तो इसमें हमें अब क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, कौन सी बुक हमें पढ़नी है, ठीक है? तो अगर आपने प्रीवियस कभी एग्ज़ाम दिया है S G P G I M S का, या आपने प्रीवियस उसके जो क्वेश्चंस देखे हैं तो आपने उसमें क्वेश्चन देखे होंगे, उसमें जो क्वेश्चन होते हैं वो डायरेक्ट फॉरवर्ड होते हैं, मतलब कि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे घुमा फिरा के, या आपको कोई स्टेटमेंट कंप्लीट प्रोवाइड करके, जैसे कि सोंडर्स और आप एनक्लेक्स में देखते हो, उसमें आपको पूरा सिनेरियो बताया जाता है, तब आपसे उससे आंसर पूछा जाता है, ठीक है, कॉन्सेप्ट एप्लीकेबल होते हैं वो। लेकिन इसमें जो क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं डायरेक्ट, आपसे बेसिक चीजें पूछी जाती है और वो डायरेक्ट पूछी जाती है, तो लेस टाइम कंज्यूमिंग होती है, लेकिन वो मोर मोर डिफिकल्ट होती है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है ना, कहीं से भी क्वेश्चन पकड़ के पूछ ले, आप उसका आंसर दे दोगे। लेकिन जब आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो मोर डिफिकल्ट है आपके लिए, ठीक है, क्योंकि आपको अगर एग्जैक्ट आंसर आता होगा तो वेल एंड गुड, अगर नहीं आता होगा, कॉन्सेप्ट बेस्ड नहीं होगा, तो वो और डिफिकल्ट हो जाता है हमारे लिए। तो अगर आप एनक्लेक्स और सोंडर्स ऑलरेडी पढ़ चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपने नहीं पढ़ी और आपको इसी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना है तो अब भी कुछ टाइम के लिए एनक्लेक्स और सोंडर्स को सबसाइड रख के आपकी जो और बुक्स है लाइक टारगेट हाई और पी आर यादव, आप उन दोनों को पढ़ सकते हो, क्योंकि जो इसमें ज़्यादातर क्वेश्चंस दिए हुए हैं आपको, इसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन दिए हुए हैं, बेसिक क्वेश्चन दिए हुए हैं, बेसिक गाइडलाइन मतलब उसके अकॉर्डिंग जो हमारे टॉपिक्स होते हैं उसमें जो बेसिक थिंग्स होती हैं उससे उसके रिगार्डिंग। इवन टारगेट हाई और पी आर यादव दोनों कुछ क्वेश्चंस एनक्लेक्स के भी कवर करते हैं, ठीक है। तो इसलिए भी आपको पर्टिकुलर एनक्लेक्स और मोस्ट भी, क्योंकि वो टाइम कंज्यूमिंग बुक्स होती है। एक छोटी सी बात और इसके बीच में मैं आपको, जैसे कि मान लो इनको जो S G P G I M S है लखनऊ, उनको एग्जाम जल्दी से जल्दी लेना है। ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी तक इन्होंने आपको टाइम प्रोवाइड किया है, फॉर्म फिल करने का लास्ट डेट दिया है, ठीक है। अगर इनको जल्दी से जल्दी आपका एग्जाम लेना है तो ये फैब में आपका एग्जाम ले सकते हैं, मिड फैब में या last week of the Feb में ले सकते हैं। तो हमारे पास वही मिला जुला के फोर्टी से फिफ्टी डेज होंगे प्रिपरेशन करने के लिए, क्योंकि एग्जाम जो डेट है ना उसका ब्लास्ट कभी भी हो जाएगा। मान लो कि जो लास्ट वीक है ट्वेंटी फिफ्थ जैन को लास्ट एप्लीकेशन फॉर्म फिल होना है, ठीक है, तो उस वीक में ही आपको एग्जाम डेट बता दी जाए, और ना बताने को ये टू थ्री फोर फाइव पता नहीं कितने मंथ्स भी ले सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अभी हमारे ऑलरेडी एक दो फॉर्म निकले हुए हैं आर एम एल का और एक, एक फॉर्म और निकला हुआ है पीजीआई, पीजीआई का, तो संगूर का, तो उसमें अभी तक कोई एग्जाम डेट नहीं आई है। तो ऐसे हो सकता है कि इसमें भी टाइम लग जाए, लेकिन हम हमेशा हमारा वर्स्ट सिनेरियो देखेंगे, ठीक है। और वर्स्ट सिनेरियो क्या है कि जो हमारा एग्जाम अगर फैब में हो जाता है तो क्या हमारे उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन है, क्या हमने बेसिक अपने आप को इतना तैयार कर लिया है कि हम फैब में एग्जाम अटेम्प्ट करके उसको क्लियर कर सकते हैं। क्योंकि जो इन्होंने क्वालिफाइंग बताया है आपके लिए जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस तीनों के लिए क्राइटेरिया क्या है? फिफ्टी परसेंट और एससी एसटी के लिए दिया है इन्होंने फोर्टी फाइव परसेंट। मतलब हंड्रेड क्वेश्चन टोटल है, फिफ्टी नंबर आपको मिनिमम चाहिए क्वालिफाई करने के लिए। तो सिर्फ नर्सिंग पार्ट पढ़ना इस इनफ नहीं होगा सीट लेने के लिए, ठीक है। और कंपटीशन आपको पता है कि कितना ज़्यादा ऑलरेडी बढ़ा हुआ है, ठीक है। तो अब आपके लिए आपको क्या करना है, नर्सिंग पार्ट के साथ साथ non teaching part, non nursing part भी आपको प्रिपरेशन करनी है। एक चीज़ और, जैसे हमारा जो प्रोफेशन है मेन कोर वो नर्सिंग प्रोफेशन है, इसलिए जो इसमें इंग्लिश, रीजनिंग, जीके और मैथमेटिकल एप्टीट्यूड आता है वो बेसिक लेवल का आता है, इतना ज़्यादा कॉम्पिटिटिव लेवल में नहीं आता जो आप एसएससी, सीजीएल में देखने के लिए मिलता है हम लोगों का, ठीक है। लेकिन इसमें जो आएगा आपका बेसिक आता है, जिसमें आप कोई भी एक बुक प्रेफर कर सकते हैं जिसमें ये चारों चीज़ आपको मिल जाए, ठीक है। मैथमेटिकल एप्टीट्यूड में जैसे डिस्टेंस के क्वेश्चन आएँगे, इंटरेस्ट के क्वेश्चन आते हैं आपके, ठीक है, एड ऑन के आते हैं, सब्सट्रैक्ट, ऐसे मल्टीपल बहुत इजी क्वेश्चंस होते हैं। अगर आप उसको थोड़ा सा भी टाइम दोगे ना तो आप इजीली प्रैक्टिस करके आप मतलब फोर्टी में से आराम से ट्वेंटी प्लस स्कोर कर सकते हो। ट्वेंटी फाइव अगर मान लो आपने स्कोर कर लिया और सिक्सटी में से फोर्टी स्कोर कर लेते हो आप, तब भी आपके सिक्सटी फाइव मार्क्स आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन आपको सिक्सटी फाइव तक नहीं रहना, ये मैं वर्स्ट सिनेरियो बता रही हूँ आपको। आपको इसमें सेवेंटी प्लस स्कोर करना है, क्योंकि जहाँ पर स्ट्रेट फॉरवर्ड और जो जैसे कि हंड्रेड क्वेश्चन आपके आएँगे जिसमें इजी और बेसिक क्वेश्चंस होते हैं, इसमें क्या होता है कि जो आपकी मार्किंग होती है, जो मतलब कि इसके स्कोर जाएगा, स्कोर बोर्ड जाएगा, वो सेवेंटी प्लस और इवन एटी प्लस भी जा सकता है, ठीक है। आपको लीस्ट स्कोर नहीं करना, आपको अच्छा स्कोर करना है ताकि आपकी अच्छी रैंक आए और आप सिक्योर कर सको, आप लास्ट रैंक में ना रहो जिसमें आपको ये डर बना रहे कि क्या मैं सिलेक्ट हो पाऊँगी या हो पाऊँगा या नहीं हो पाऊँगा। हमें एक अच्छा स्कोर करना है। अगर अच्छा स्कोर करना है तो उसके लिए आपको अभी से पहले प्लानिंग करनी पड़ेगी। फोर टू सिक्स आवर्स आपको पढ़ना पड़ेगा। उसमें से क्या करना है, अगर आप मान लो फोर आवर्स पढ़ते हो फॉर एग्जाम्पल, तो आपको ढाई घंटे अगर आप नर्सिंग कर रहे हो तो वन पॉइंट फाइव आवर्स आपको नॉन नर्सिंग को देना ही पड़ेगा डेली डेली बेसिस पे, तभी आप फोर्टी परसेंट अपना कवर कर पाओगे इंग्लिश, रीजनिंग, जीके और मैथमेटिकल एप्टीट्यूड में। अगर आपने ये वाला पार्ट इग्नोर कर दिया इस एग्जाम को प्रिपरेशन करने के लिए तो आप अच्छी रैंक नहीं स्कोर कर सकते, क्योंकि टोटल क्वेश्चन ही सिक्सटी है, ठीक है। सिक्सटी में से आप सिक्सटी ले सकते हो अगर आप बिल्कुल मतलब जो नर्सिंग में मतलब बहुत ये लगा लो कोई हंड्रेड या टू हंड्रेड में से कोई एक कैंडिडेट होगा जो सिक्सटी में से सिक्सटी स्कोर कर सकता है, क्योंकि जब हम एग्जाम दे रहे होते हैं ना, हमारे माइंड में इतना प्रेशर होता है, हम ठीक क्वेश्चन का आंसर आते हुए भी गलत कर आते हैं, या मैनी टाइम्स एक्सेप्ट को या पूरे क्वेश्चन को ढंग से नहीं पढ़ते हैं। उसमें बहुत सारी चीज़ें होती है, एक्सेप्ट, नोट, ऑल, तो ये तीन चार ऐसी चीज़ें होती है जिसको हम ढंग से नहीं पढ़ते और क्वेश्चन को ठीक आते हुए भी गलत कर आते हैं, तो हमारा कहीं ना कहीं सिक्सटी स्कोर करना भी मुश्किल हो जाएगा। और सिर्फ सिक्सटी स्कोर कर लेने से आप क्या सेलेक्ट हो जाओगे जब आपका स्कोर बोर्ड एट्टी प्लस जाने वाला है तो, तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। और ये जो इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स मैंने बताई इसको भी माइंड में बहुत ज़्यादा रखना है, क्योंकि सिर्फ टोटल क्वेश्चन हंड्रेड होने वाले हैं और इन्होंने आपको सिर्फ दो घंटे का टाइम दिया है। देखने में लग रहा है कि ट्वेंटी मिनट एक्स्ट्रा दे दिए, लेकिन जब नॉन टीचिंग आपके पास फोर्टी क्वेश्चन रहेंगे, हमें नर्सिंग करने की आदत है, मतलब हमें उसके क्वेश्चन एमसीक्यू प्रैक्टिस करने की आदत होती है, लेकिन जब हम नॉन नर्सिंग करते हैं तो मैथ जो है, रीजनिंग होता है, वो बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है, आपको नहीं पता चलता, तीन से चार मिनट भी आपका ले लेता है वो सॉल्व करने में, ठीक है। तो ये जो टाइम मैनेजमेंट है ना, ये तब आएगा जब हम उसकी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। इंग्लिश भी आपका मैनी टाइम्स कंफ्यूज कर देता है, क्योंकि वो ऐसे सेंटेंस आपको फिल इन द ब्लैंक्स में ऐसे चीज़ें दे सकते हैं जो सिमिलर होते हैं और हम उसमें इतना टाइम वेस्ट कर देते हैं। तो ये हमें लग रहा है कि ये ज़्यादा टाइम है, लेकिन ज़्यादा टाइम नहीं है बिल्कुल भी, ये बहुत मतलब कि एक हार्ड होने वाला है ये चीज़ें, लेकिन अगर हम इसकी अभी से प्रैक्टिस करके रखेंगे तो हमारे लिए ये, उस वक्त जो टाइम मैनेजमेंट करना वो बहुत ईजी रहेगा और बहुत आसानी से हम अपनी सीट निकाल सकते हैं। क्योंकि मैं एक सिंगल कैंडिडेट हूँ और मुझे सिर्फ एक सीट चाहिए जो लखनऊ पीजीआईएमएस है उसमें एंटर होने के लिए और एज ए nursing officer बनने के लिए, क्योंकि मुझे अपने अकाउंट में एट्टी थाउजेंड प्लस सैलरी चाहिए ही चाहिए। तो उसके लिए चाहिए सबसे पहले पॉजिटिव मोड अपना ऑन करके रखो कि मेरा सिलेक्शन होके रहेगा, अब की बार मुझे इस तरीके से सिलेक्शन करना है, अब तैयारी करनी है कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। फिर आप अपने Syllabus को पर ध्यान दो, कौन सी बुक सिलेक्ट करनी है, ठीक है, फिर वो चीज़ें देखो। बुक सिलेक्ट करने के बाद वो Syllabus आपको कवर करना है दोनों पार्ट इक्वली, ठीक है, और इसकी प्रैक्टिस करनी है। और ये सोचना है कि अगर फैब में एग्जाम हो जाता है तो मेरे को इस तरीके से तैयारी रखनी है अपनी कि जो मेरा एग्जाम है वो अच्छे से हो। और अगर आपको ज़्यादा टाइम मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, ज़्यादा टाइम मिल जाएगा तो उतना ज़्यादा हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर पाएंगे और जो बुक अगर हम अभी सबसाइड करके रख रहे हैं तो उसको भी एक बार कवर अप कर लेंगे, क्योंकि हो सकता है कि साठ में से कोई दो तीन क्वेश्चन आ जाए या चार पांच क्वेश्चन आ जाए, पर जो आपका ऑल ओवर सिनेरियो आएगा straight forward and basic level से आएगा। तो आई होप इसमें कोई आपकी हेल्प मिली होगी। Thank you for watching, please like share and subscribe my video.